हेलो दोस्तों, good morning guys, welcome back to my new blog. और आज के इस नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और आज के इस नए ब्लॉग में Everest fleet गाड़ी किसको चलाना चाहिए, किसको नहीं चलाना चाहिए और इसकी टर्म एंड कंडीशन क्या होती है। काफ़ी सारे भाइयों के अंदर एक कन्फ्यूजन लगा रहता है कि इसमें काम कैसा है, काम सही है क्या नहीं सही है। इसमें दो चीज़ें होती है, देखो किसी भाई को काम बहुत अच्छा लगता है, किसी भाई को काम बहुत ख़राब लगता है। सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है, मेन पॉइंट ये है। और इसमें दो कंडीशन और होती हैं, जैसे कि एक कंडीशन है लीज और एक कंडीशन है सिक्सटी फोर्टी। जो भी Everest fleet की जो गाड़ियाँ होती हैं उनमें टर्म एंड कंडीशन होती है दोनों के अंदर। तो एक भाई का मेरे पास कमेंट आता है इसके ऊपर, तो मैंने सोचा काफ़ी सारे भाइयों की इसमें अंदर मिसएंडिंग भी होगी और इसका काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन भी होगा। तो दोस्तों आज के ब्लॉग के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ Everest fleet क्या है, सही है क्या गलत है, वो सारा कुछ होगा आज वाले ब्लॉग के अंदर। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर देना। तो दोस्तों आज का ब्लॉग कर लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, Everest fleet, Everest fleet गाड़ी प्रोवाइड करता है और वो गाड़ी आपको ऊबर के सिवाय आप कहीं भी उसको नहीं यूज कर सकते। जो भी उसकी टर्म एंड कंडीशन होती है उसके अंदर आपको काम करना पड़ेगा, नहीं करेंगे तो आपसे गाड़ी ले ली जाएगी। और ये गाड़ी आपको लेने के लिए कुछ डिपॉजिट आपको भरना पड़ता है, कुछ चार्जेस आपको पे करने पड़ते हैं। उसके बाद आपको अपने कैटेगरी के हिसाब से आपको किस टर्म एंड कंडीशन के हिसाब से आपको गाड़ी चाहिए वो आप गाड़ी अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। इसमें दो टर्म एंड कंडीशन आती हैं, एक आती है सिक्सटी फोर्टी की और एक आती है लीज की। तो इसके अंदर आपको अगर लीज पे लेना है तो आपको लीज पे गाड़ियाँ मिल जाएंगी, आपको सिक्सटी फोर्टी पे गाड़ी चलाना है तो वो सिक्सटी फोर्टी पे भी आपको गाड़ी मिल जाती है। तो इसमें क्या है ना, और इसके अंदर दोनों के अंदर भी डिफरेंटली काम होता है, अर्निंग होती है, प्रॉफिट होती है। कुछ भाई सिक्सटी फोर्टी लेते हैं, कुछ भाई लीज पे लेते हैं, कुछ भाई दोनों पे ट्राई करते हैं। तो आज का ब्लॉग है ना इसी कन्फ्यूजन को क्लियर करने के लिए है। एक भाई ने मुझे कमेंट किया था कल, जो एक कल वाली जो वीडियो मैंने डाली थी, कल या एक दो दिन पहले मैंने वीडियो अपलोड किया था, उसके अंदर एक कमेंट आया था मेरे पास कि आसिफ भाई ये क्या है, मतलब इसको कन्फ्यूजन करना है, क्या है मैटर। तो भाई ने लिखा था मुझे कमेंट करके, मैं आपको बता दूं, यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगा रहा हूँ मैं, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट चेक कर लें, पढ़ लें, फिर मुझे आप बोलना क्या इसमें मिसएंडिंग हो सकती है। कमेंट करके आप भी बता देना आपको क्या लगता है, मैं जो बता रहा हूँ वो सही था या फिर कुछ और है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट आपको लगा देता हूँ, आप देख लें। इसमें लिखा हुआ है आसिफ भाई, पहले मैं जो Everest fleet की जो गाड़ी चला रहा था उसके अंदर सिक्सटी फोर्टी में गाड़ी चला रहा था, तो उसके अंदर बुकिंग जो थी भरपूर आ रही थी, अनलिमिटेड आ रही थी, ज़्यादा आ रही थी। उसके बाद मैंने वही गाड़ी को क्या किया, लीज पे गाड़ी ले ली। अब लीज पे गाड़ी लेने के बाद उसमें क्या हो रहा है कि बुकिंग आना कम हो गया है। अब ये सिचुएशन क्यों होती है ऐसी?
क्योंकि इस भाई ने, हमारे जो भाई है, हमारे व्यूवर्स है भाई, हमारे सब्सक्राइबर है, इन भाई ने क्या किया, पहले सिक्सटी फोर्टी पे गाड़ी चलाया तो अर्निंग अच्छा खासा हुआ। उसके बाद इनका जो माइंड है ना वो थोड़ा सा डिफरेंटली हो गया। इन्होंने सोचा कि हम अपनी लीज की गाड़ी ले लेते हैं और लीज पे अर्निंग करेंगे तो हमारा प्रॉफिट ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन इन दोनों कैटेगरी में अंदर टर्म एंड कंडीशन अलग है। भाई को समझ में नहीं आया। मैं आपको बता दूं इसमें क्या इशू है। मैंने जो दो दिन पहले वीडियो अपलोड किया था, जो एक दिन पहले या दो दिन पहले, मुझे ध्यान नहीं है, कल या परसों मैंने शायद अपलोड किया, उससे पहले भी एक दो वीडियो अपलोड किया है, उसके अंदर भी मैंने आपको बताया था कि भैया कोई भी कंपनी, कोई भी बिजनेसमैन कुछ भी एक्टिवेट करता है ना, कोई सर्विस चालू करता है पैसे कमाने के लिए, बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, तो उसमें जो बिजनेसमैन की जो सोच होती है ना, फोकस जो होता है ना, वो होता है प्रॉफिट के ऊपर। होता है क्या नहीं होता है? सिंपल सी चीज आप समझ लो, इन दो कैटेगरी के अंदर मेन फोकस जो है ना वो प्रॉफिट का है। अब प्रॉफिट किसका है ना, अगर दोनों चीजों में अगर आपको कंपनी एक जैसी सर्विस देती है तो ये दो ऑप्शन निकालेगी नहीं, एक सिक्सटी फोर्टी का और एक लीज का, ये दो ऑप्शन निकालेगी नहीं अगर कुछ डिफरेंटली नहीं होता है तो। डिफरेंटली है इसी के लिए गाड़ी जो कस्टमर है, मतलब जो कंपनी है, ड्राइवर के लिए दो कैटेगरी को लेके आई है, एक कैटेगरी सिक्सटी फोर्टी और एक कैटेगरी लीज की। अब दोनों डिफरेंटली तो होने वाली हैं, लेकिन सोचने वाले सोचते नहीं है भैया। अब सोचते नहीं है तो उसके बाद में पछतावा होता है, पछतावा होता है तो उसके बाद कुछ ऑप्शन नहीं बचता है। तो भाई का जो कमेंट है, सिक्सटी फोर्टी में जब गाड़ी चला रहा था तो बुकिंग पे बुकिंग आ रही थी, और लीज की लेने के बाद गाड़ी का आधा जो अर्निंग है ना वो कम हो गई है। भाई ने ऐसा क्यों सोचा, क्योंकि सिक्सटी फोर्टी पे जब गाड़ी ड्राइव कर रहा था मेरा भाई, तो उस पर आपको कमीशन के तौर पे आपको पेमेंट करना होता है। आप जितना काम करेंगे कंपनी का उतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा। और आप जब गाड़ी को लीज पे लेंगे तो आपको एक फिक्स जो पैसे होते हैं पर डे के हिसाब से वही आपको पे करना है। जो भी हो सात सौ अस्सी है, जो कोई बोलते हैं सात सौ है, कोई आठ सौ बोलता है, कोई बोलता है छः सौ अस्सी है, प्लस जो भी कुछ मतलब कोई बोलता है इंश्योरेंस भी आता है दस पंद्रह रुपये, वो भी, तो इतना ही पेमेंट आपको करना होता है जो लीज की गाड़ी होती है उस पर। अब माना एक एग्जाम्पल पकड़ पकड़ लो कि आपको सात सौ रुपये पर डे देना है लीज की गाड़ी पे। अब आप सिक्सटी फोर्टी पे गाड़ी चला रहे हैं, उसी पे कंपनी अपना प्रॉफिट कमा रही है, हज़ार रुपये, बारह सौ रुपये, पंद्रह सौ तक की उसकी अर्निंग जा रही है, उसका जो प्रॉफिट है वो। तो अब मुझे बताओ कंपनी किस चीज़ पे फोकस करेगी, लीज पे गाड़ी पे फोकस करेगी ज़्यादा या फिर सिक्सटी फोर्टी पे ज़्यादा करेगी? तो आपके जो कमेंट के हिसाब से अगर मेरे जो समझ में आ रहा है वो ये आ रहा है कि सिक्सटी फोर्टी पे कमीशन कंपनी का जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा है, और जो लीज की गाड़ी पे जो मतलब जो प्रॉफिट है वो है कम। तो इसके लिए बुकिंग आएगी आपके सिक्सटी फोर्टी पे ज़्यादा आएगी, और जो लीज की गाड़ी है उसकी आएगी बुकिंग कम, क्योंकि प्रॉफिट उस पर कम है।
अब समझ लो ये दो गाड़ियाँ हो गई। अब मतलब हम और तुम, आपने किसी ने गाड़ी ली, ऊबर के अंदर अटैच करी अपनी तरफ से, तो जब सिक्सटी फोर्टी पे बुकिंग सबसे ज़्यादा है, उसके बाद लीज पे थोड़ा कम है, तो उसके बाद हमारे तुम्हारे जैसे बंदे जो गाड़ी उबर में अटैच कर रहे हैं, उनके पास जो सीडन की छोटी गाड़ियाँ आती है ना, एस्प्रेसो, वैगनआर है या फिर सलेरियो है, छोटी गाड़ियाँ। अगर किसी भाई ने बड़ी गाड़ी मतलब सेडान ली हुई है और जो सेडान की बुकिंग आएगी तो वो तो उनके पास जाने वाली है नहीं छोटी गाड़ियों के ऊपर। तो जिसके पास अगर प्राइवेट में मतलब पर्सनल किसी ने अगर लगाई है, जैसे मैंने लगाई है अपनी गाड़ी को, तो सीडान की जो बुकिंग बनेगी वो तो छोटी गाड़ी पे जाएगी नहीं, वो तो परफेक्टली आने वाली है। अगर किसी ने छोटी गाड़ियाँ ही उसमें लगा रखी हैं, जैसे वैगन are है, सलेरियो है या फिर और एस्प्रेसो अपनी पर्सनल लेके ऊबर के अंदर अटैच की हुई है, तो उसके पास बुकिंग बहुत ही कम आएगी, ना के बराबर। ये तीन चीज़ें होती हैं आपको समझने के लिए, जानने के लिए और कंफ्यूजन क्लियर करने के लिए। मैंने पिछली वाली वीडियो के अंदर भी यही बताया था कि कोई भी कंपनी हो भैया, ओला हो चाहे उबर हो, कोई भी कंपनी हो, एवरीथिंग वो सिर्फ और सिर्फ उसका फोकस जो होता है ना वो वो होता है प्रॉफिट के ऊपर, और प्रॉफिट नहीं करेगी तो आपको कुछ देगी नहीं ना। तो ये चीज़ें होता है झोल। तो काफ़ी सारे भाई इसके अंदर काम कर रहे हैं, काफ़ी सारे भाइयों को अच्छा भी नहीं लगता है, काफ़ी सारे बच्चों को अच्छा लगता है। जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनका भी कहना है काम काम मतलब इतना अच्छा नहीं है, प्रॉफिट मेहनत बहुत ज़्यादा होती है, प्रॉफिट होता है कम। तो सबका नज़रिया सोचने का अलग होता है, आपका अपना नज़रिया अलग होगा, मेरा सोचने का जो नज़रिया है वो अलग है। तो आज के ब्लॉग के अंदर मुझे यही सब समझाना था कि आपको उबर फ्लीट आपको बिना कुछ चंद पैसे, कुछ हाँ दस हज़ार समथिंग, ग्यारह हज़ार जो भी मैंने डिपॉजिट सुना है, कुछ पंद्रह हज़ार कहते हैं कि इतना आपको पे करने का आपको गाड़ी मिल जाती है। गाड़ी मिलने की मकसद क्या होता है, कुछ भाइयों के पास बजट नहीं होता है अपना, कुछ भाई ट्रायल करना चाहते हैं गाड़ी के ऊपर, मतलब दो तीन महीने काम कर लो, कैसा काम है, फिर अपना आगा प्लान करेंगे, क्योंकि उनको बाहर से रेंट पे गाड़ियाँ नहीं मिलती हैं। तो वो इस चीज़ का सोल्यूशन उनके लिए बेस्ट ऑप्शन हो जाता है। एक या दो महीना वो अपना टाइम ख़राब करते हैं, कुछ अर्निंग करते हैं, तो उन चीज़ों से उनको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिल जाती है। उसके बाद वो अपनी गाड़ी को प्लान करते हैं। तो आज का ब्लॉग आई होप समझ गए होगे आप, जो भी कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो गई। तो दोस्तों आज का ब्लॉग यहीं कंप्लीट कर देते हैं, नेक्स्ट मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। जय हिंद, जय भारत।